अब युद्ध करने के लिए दो तीजों की जरूरत हैं एक शारीरिक बलकी एक मानसिक बलकी एक ताकतवर मनन और एक ताकतवर शरीर किसी भी युद्ध को बहुत शांदार सरीके से लड़ेगा किसी का बुरा वक्त देखकर उसकी उकाद का अंदाजा मत लगाए करो मैं कपड़े पहन कर जाओ कहां और बल बनाओ किसके लिए वो शक्स ही शहर छोड़ गया मैं बाहर जाओ किसके लिए वो शहर में था तो उसके लिए और एक इसान के लिए मैं रोया बहुत जले तो बहुत लोग है मुझसे पर उखाड कुछ न सकते आनू कुछ थे तक्दियाने वक्त मेरा हो या ना हो पर मैं हर वक्त तेरा रहूँगा कभी-कभी ऐसे फिल हो दा ना कि जार सब का हो रहा है मेरा क्यों नहीं हो रहा है कभी-कभी मन करता है कि ये सब को छोड़ चार कर खोड़ दूर चुला दा हूँ कुछ समझे नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है मेरे साथ क्या हो रहा है हम दुनिया से दो कदम पीछे ही सही मगर खुद के दम पर चलते हैं राजपूतों की तरह कभी लड़े होते तो जान जाते राजपूत रण भूमी में लड़ते लड़ते मर जाएगा लेकिन अपने खुटने कभी नहीं टेकेगा सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं पागल बनना पड़ता है आज जिम करने नहीं जाना बहुत गर्मी है पता है हमें अफ्री भी करेंगे बरभादी की हद तक करेंगे क्या है न दोस्त रिष्टों में लॉजिक नहीं होता सिर्फ मेजिक होता है तेरा गमंडी तुझे हराएगा मैं क्या हूँ तुझे वक्त ही बताएगा पहाड़ों पर बादल और बहादरों के सरों पर बिजली कड़कती रहती है भाई बहुत से गद्दारों और दुश्मनों के बावजूद हम मौजूद हैं सरसमीन पर बले देर से बनो लेकिन अपनी जिन्दगी में जरूर कुछ बनो क्योंकि ये दुनिया आपके हालचाल नहीं पूछती आपकी हेसियत पूछती है आपकी उकाद पूछती है तुम्हारे लिए इस दुनिया में रिष्टे नाते कुछ नहीं है जब तक तुम कुछ जिन्हें मालूम है मंजिल की कीमत वो बस चलते नहीं है भागते है जरूरत महंती मजदूर और मा ये सब सूरस से पहले जागते है समय आने दे सब को देख लेंगे मैं राज तुझ से कहूं हम राज बन जाज़रा करनी है मुछ गुफ्त गूँ अलफाज बन जाज़रा तो भाई तुम कितने भी महंगे जिम चले जाओ जिसमें एसी होगा कैफी होगे और बहुत सारी फैसिलिटीज होगी अगर जो मज़ा भाई वो तीन सो रुपे वाली जिम में था ना जिसमें न एसी होता था ना कूलर होता था सिर्फ लोहे के वेट्स होते थे भाई असली बाड़ी तो वहीं बद दी और असली मज़ा वहीं आता था कि जिम जाना मतलब अधर इतना जिम नहीं गया तो फिर ऐसे लगते हैं कुछ की आए नहीं पूरे दिने प्ता नहीं हो जो यह लाज स्टेज में में को पता नहीं जिम से अभी यह कलगी लगा हो गया है क्योंकि वही टाइम है जो में खुदको पुश करता हूँ जादा पुश करता हूँ तो बहुत बड़ी बात है और अच्छा लगता है मुझे कि में खुद जो इसत करेगा इसत करूंगा किसी के आने जाने से फरक नहीं पड़ता मुझे जिन्दगी मेरी है जैसे मर्जी जी हूँ किसी के बाप का खुलाम नहीं हूँ मैं समझा छोड रहे हो अच्छा है तुम तो ये भी कर सकते हो मैं तो जिससे मिल जाता हूँ साथ निबाने लगता हूँ हर उस आठ में चुबना है मुझे जिसने हमें देखकर नजरे फेरी थी कभी मैं उस एक जीत के लिए हजारों बार हारने को तैयार हूँ जिसमें लोग मुझे कहते हैं कि तुम से नहीं हो पाएगा और मैं वही करके दिखाएगा ना ना अकड नहीं डर्लिंग इसी अकड के चकर में तो आज भी हमारे आधे खांदान से बोल चल बन दे मुझे हीरो नहीं मतना है प्रैड मैं तो विल्ल पूल गै इंसान तब सफल होता है जब वो दुनिया को नहीं खुद को बदलना शुरू कर देता है कहा था ना मेरी जान अकर तुम बदले तो कुछ भी नहीं अकर हम बदले तो महावली बदल देंगे कटम मुझे जो धोकें मिले हैं मेरी गल्ती के वज़े से मिले हैं अब मुझे कोई धोका नहीं देता है अम्मा के लिए रहता हूं लोग बोलते थे कि पढ़ाई कर ले वरना जोब नहीं मिलेगी जोब चाहिए भी एक पर हालाद तो सुधर जाएं पन्ना मोड कर आयों कहां से शुरू करना है सब याद है मुझे तोड़ा इंतिजार कर मेरे भाई सिर्फ वक्त कमजोर है तेरा यार नहीं दो चीजों में विश्वास रखना है भाई बस सिर्फ दो चीज़ें पहला मन्जिल पाने की आस और दूसरा खुद पे विश्वास पाकिसाला सब बखवास बन कर देखा है मैंने अच्छ है इंसान यकीन करो मजबूर कर देते हैं लोग बूरा बनने पर प्यार में इंसान चूतिया बन जाता एक मैं ही हूँ जैसा लड़की तो पसंद आती है लेकिन प्यार नहीं होता कहां वफा का सिला देते हैं लोग अब तो महबत की सजा देते हैं लोग पहले सजाते हैं दिलों में चाहतों के चिराग पिर एतबार को आग लगा देते हैं लोग उमीद नहीं यकीन है खुद पर एक दिन अपनी अलग पहचान बनाएंगे जवानी की उमर अक्सर पसंदीदा चीज़ों की गुरुबानी मांगती है काबिलियत पर शक मत कर हमें गिराने के लिए लोग कोशिशे नहीं साजिश करते हैं बेवफाओं की किसमत नहीं होते उमर बीच जाती है मर्द बदलते मदलते